बाला में पहली बार ऐसे किरदार में देखेंगी भूमी, इंटर्वियू में बोली फिल्म सोचने पर करेगी मजबूर अपनी हर फिल्म में एक नई किरदार में खुद को ढालने की अभिनेतरी भूमी पेडने करकी अब तक की कोशिशों को हर बार सराहना मिली है फिल्म सांड की आंख में वाहवाही लूटने के बाद भूमी इस शुकरवार को रिलीज हो रही फिल्म बाला में एक ऐसी वकील का किरदार निभा रही है जिसे समाज में त्वचा के रंग के चलते बेज़ती का सामना करना होता है फिल्म बाला में आयुशमान खुराना के किरदार की चर्चा खूब हो रही है आपने ये फिल्म क्यूं की? हर चीज में कोई नकोई नुक्स निकालने वाले समाज में आत्मसमान और खुद से प्रेम कितना महत्वपून है यहीं ये फिल्म बताती है इसी सामाज एक संदेश की वजह से मैंने ये फिल्म की अपनी पहली फिल्म से ही मुझे एहसास हुआ कि जिस तरह के सिनिमा का इसाबनना मैं पसंद करती हूँ वेहमन और अन्जक होना चाहिए कुछ अलग होने के साथ ही इसे वास्तव में कुछ ऐसा भी होना चाहिए जो मेरे दशकों को एक भावनात्मक सफर पर ले जाने के साथ ही साथ उन्हें सोचने पर मजबूर कर दे इस किरदार की समाज से क्या लड़ाई है फिल्म बाला में मेरा किरदार एक सावली लेकिन बेहत उपसूरत लड़की का है अगर आप अपने चारों तरफ देखें तो यही पताच चलता है कि गोरापन ही सब कुछ है आपको रंग साफ करने वाली क्रीम के विग्यापन देखने को मिलेंगे और यदि आपकोई बैवाहिक विग्यापन देखते हैं तो वहां हमेशा ही गोरी लड़की की ही जरूरत रहती है उन्हें एक पतली, लंबी और स्वाभाविक रूप से गोरी लड़की की जरूरत होती है ये किरदार सावले या गेहरे रंग के प्रती समाज में व्यापत एस उची मानसिकता से लड़ना चाहता है मेरा किरदार लतिका, एक अनात है जो अपनी चाची के साथ रहती है उसकी चाची काफी खुले विचारों वाली महिला है लेकिन मुझे लगता है कि लतिका सिर्फ आत्मविश्वास से भरी एक लड़की है जो हमेशा अपने बच्चाव की मुद्रा में ही रहती है सुन्दर्ता को लेकर समाज ने जो मानक निर्धारत किये हैं उनके बारे में आपका क्या कहना है? सुन्दर्ता की सही परिभाषा बताने के लिए समाजिक और पर हमने कुछ गलत मानक निर्धारत किये हैं और सुन्दर्ता की इस परिभाषा को तोड़ने के लिए ही मैंने अब तक के तमाम किरदार किये हैं सुन्दर्ता काफी व्यक्ति प्रक होती है भगवान ने हमें से प्रतेक को अलग तरह से बनाया है और हमें खुद को सुईकार करने की जरूरत है बाला में इसी के बारे में बताया गया है ये फिल्म आत्मसम्मान और सप्रीम के बारे में है